तो कौन है यार सबसे ज़्यादा पॉपिलियर WWE रेसलर सिरफ WWE रेसलर की बात करेंगे हम कोई भी एक्टर लाइक गुएन जोनसन यानि की दर रोक हम उसकी बात नहीं करेंगे सिरफ और सिरफ वो रेसलर जो की WWE में रहे हैं और उनकी जितनी भी फैन फॉलॉइंग है वो सिरफ उसी से ही हुई है तो कौन है सबसे ज़्यादा फेमस रेसलर तो ये बात सिरफ मैं खुद से नहीं बना रहा है काफे सारी बात और काफे सारी रिकोर्ड्स के बात जो मैं आता हूँ इस वीडियो को लेकर काफे सारे प्रोफ्स के साथ के कौन है सबसे ज़्यादा फेमस रेसलर इस ताइम प्रोई या फिर पुराना पतलब ओल्टाइम डबलवी की हिस्ट्री जो भी रही है तो आप देख रहे है रेसल कुरू और मैं वर्मन चलिए वीडियो में चलते हैं तो अगर वीडियो चुरू करने से पहले हमारा फेस्बुक पेज ओफिशली जोकी बन चुक है उसे जाकर लाइक करो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएकर ट्विटर का भी मिल जाएकर जाकर फोलो करो तो चलिए वीडियो में चलते हैं तो यार सबसे पहली बाद कौन है सबसे ज़्यादा फेमस क्या वह अंडर टेकर है स्टोंग गोल्डबक ब्रॉक लेस्णर दर रोक की तो बात ही मत करो रोक को वैसे निश लहाव हम रोक को नहीं लेंगी क्यूंकी रोक की काफी सारा पैसा और रोक की काफी सारी पॉपुल एक सबसे ज़्यादा फेमस रेसलर कोन है तो काउंटडाउन की तो कोई ज़ूर्टी नहीं है सबसे ज़्यादा फेमस रेसलर रहता है इन सब में जॉन सीना अम मैं ऐसा क्यों कहा हूँ जोन सीना एक इकलोता डबल डब्यू का सुपरस्टार है जिसके फेस्बुक पेज पर स जॉन सीना को पसंद किया जाता है वो भी बहुत ज़्यादा मुझे लगा रहा यह रॉमनर्व रेंस सी उुर्णडापरट सिड़ी करने के बाँ जब पता लगा के रॉमन requires को सिरफ इंडिया में ही पसंद किया जाता है हाला कि western ehrez में उसे पसंद नहीं किया जाता और जॉ जौन सिना की हेटर्स जो है यॉनाइटिट स्टे पीजु में ही है येर ओर आप में जौन सिना की बहुत बड़ी फॉलोइंस है जो की चल्दी नीचे कीच कर ले आती है और अगर सुपरस्टर्स की बाद करें तो अंडरटेकर स्टोन कूल और गॉल्डबक बाकी कि चार नंबर को ले लेते हैं और पांच में नंबर पर आता है दा रोक अगर वह रेस्लिंग में रहता तो पहले नंबर पर ही रहता क्योंकि वह क हुआ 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 हुआ